जय माता दी भक्तजनों, कैसे हैं आप सब? आप सभी पर माता रानी की कृपा बनी रहे। आज मैं आप लोगों के समक्ष तुलसीदास जी की एक चौपाई लेकर के आई हूँ, जिस पर आजकल काफ़ी विवाद हो रहा है। सबसे पहले तो मैं अपने हिंदू दोस्तों से यही कहना चाहूँगी कि हमारे धर्म ग्रंथों पर किसी को भी उंगली उठाने का अधिकार नहीं है। ये अधिकार किसी को किसने दिया कि हमारे धर्म ग्रंथों में जो लिखा है वो गलत है या सही है, ये सिर्फ हम समझेंगे। अगर हम बाइबिल और कुरान के बातों को उठा करके और उस पर बहस करने लगे तो आज ही बहुत सारे लोग हैं जो खड़े हो जाएंगे। तो ये कहीं ना कहीं हमारे हिंदू भाइयों और हमारी बहनों की ही गलती है। हमें अपने लिए खुद लड़ना होगा, खुद खड़ा होना होगा। अकेले कोई भी व्यक्ति किसी कार्य को नहीं कर सकता है। इसके लिए ये आवश्यक है कि हम लोग इसका विरोध करें और हम लोग पूरे समाज को साथ लेकर के चले और लोगों को समझाएं। लेकिन क्या कहें, जब अपने ही कहते हैं ना कि अपने थाली में छेद होती है तो आप दूसरे को नहीं कर सकते हैं। हमारे बहुत सारे हिंदू भाई ऐसे हैं जो खुद हमारा ही विरोध करेंगे इस बात में। मैं इन बातों में नहीं पड़ना चाहती। मैं सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ कि अगर आपको नॉलेज नहीं है, आपको जानकारी नहीं है, तो किसी भी विषय पर बेतुके बयान न दीजिए। हमने देखा कैसे Sudhanshu trivedi जी ने बातें कही हैं और उसके बाद वो जामिया के प्रोफेसर हैं, वो जेएनयू के प्रोफेसर हैं, और वो सीधा कहते हैं कि मुझे नहीं पता कि किस भाषा में लिखी गई है, क्या है, मुझे नहीं पता। जब आपको पता नहीं है तो फिर आप उंगली कैसे उठा सकते हैं? पहले आप पता तो कीजिए, पहले आप समझिए तो सही, फिर आप उंगली उठाइए। लेकिन नहीं कह सकते हैं ना, कुछ नहीं कह सकते हैं। लेकिन फिर भी मैं, मुझे संतुष्टि इस बात की है, मुझे खुशी इस बात की है कि आज का हिंदू जाग गया है और आज हम जानने की कोशिश करते हैं वास्तविकता क्या है और अपनी बातों को रखते हैं। तो चलिए आज मैं भी मैं, मैं जानती हूँ कि आप सभी न्यूज़ देख रहे हैं, जान रहे हैं, लेकिन मेरी भी कोशिश है कि अगर मेरे माध्यम से कुछ लोग भी, अगर दो लोग भी समझ जाते हैं या दस लोग भी समझ जाते हैं तो मेरी कोशिश कामयाब समझी जाएगी। चलिए, ये जो चौपाई है ये उस समय कही गई जिस समय रामचंद्र जी समुद्र की पूजा कर रहे हैं। तीन दिनों तक वो लगातार समुद्र की पूजा करते रहे, फिर भी समुद्र ने जब रास्ता नहीं दिया और तब श्री राम ने जब धनुष बाण का संहार किया, तब समुद्र ने आकर के कहा कि प्रभु भले किन्हीं मोहि सिख दिन्ही, मर्यादा पुनि तुम हरि किन्ही, ढोल गवार शूद्र पशु नारी, सकल ताड़ना के अधिकारी। अर्थात प्रभु ने अच्छा किया जो मुझे शिक्षा दी, दंड दिया, किंतु मर्यादा जीवों का स्वभाव भी आपकी ही बनाई हुई है। ढोल गवार शूद्र पशु और स्त्री ये सब शिक्षा के अधिकारी हैं। कुछ लोग इस चौपाई को अपनी बुद्धि और अति ज्ञान के कारण विपरीत अर्थ, अर्थ निकालकर तुलसीदास जी के ramcharitmanas पर आक्षेप लगाते हुए अक्सर दिख जाते हैं।
सामान्य समझ की बात है कि अगर तुलसीदास जी स्त्रियों से द्वेष या घृणा करते तो ramcharitmanas में उन्होंने जिस स्त्री को देवी का सम्मान बताया वो नहीं बताते। और तो और तुलसीदास जी ने तो हमेशा पुरुषों के विशेषाधिकार को न मानकर दोनों को समान रूप से ही एक व्रत का पालने का आदेश दिया है। साथ ही सीता जी की परम आदर्शवादी महिला एवं उनकी नैतिकता का चित्रण, उर्मिला के विरह और त्याग का चित्रण, यहाँ तक कि लंका में मंदोदरी और त्रिजटा का भी चित्रण सकारात्मक ही है। कहीं पर भी उन्होंने स्त्री को नीच भाव से नहीं देखा है। सिर्फ इतना ही नहीं, सुरसा जैसी राक्षसी को भी हनुमान जी द्वारा माता कहना, केकई और मंथरा भी तब सहानुभूति के पात्र हो जाती हैं जब उन्हें अपनी गलती का पश्चाताप होता है। और ऐसे में तुलसीदास जी के शब्द का अर्थ स्त्री को पीटना अथवा प्रताड़ित करना, ऐसा तो आसानी से हजम नहीं होता है कि तुलसीदास जी ऐसा कह देंगे। इस बात का भी ध्यान रखना आवश्यक है कि तुलसीदास जी शूद्रों के विषय में तो कदापि ऐसा लिख ही नहीं सकते, क्योंकि उनके प्रिय राम जो थे वो सबरी, निषाद, केवट आदि से मिलन के जो उदाहरण हैं वे तो कुछ और ही दर्शाते हैं। वे तो उसमें तो कहीं भी देखने को ऐसा मिलता ही नहीं है कि श्री राम ने नीच भाव से इन लोगों को देखा। यहाँ तक कि श्री राम ने सबरी के जूठन खाए हैं। फिर आप कैसे कह सकते हैं कि तुलसीदास जी ने ऐसा लिख दिया होगा। तुलसीदास जी ने मानस की रचना अवधी में की है और प्रचलित शब्द ज़्यादा आए हैं जो कि आम भाषा के शब्द थे, क्योंकि जो वाल्मीकि कृत रामायण है वो संस्कृत में है और संस्कृत सभी लोगों को पढ़ने नहीं आते, सभी लोगों को समझ में नहीं आती। इसी इसीलिए तुलसीदास जी ने जो ramcharitmanas लिखी तब उन्होंने इसको अवधी में लिखा और इसमें ज़्यादातर साधारण बोलचाल की भाषा जो प्रचलित थी उन्हीं को उन्होंने लिया था। इसीलिए तारन शब्द को संस्कृत से जोड़कर नहीं देखा जा सकता। संस्कृत में जरूर तारन का अर्थ मारना पीटना होता है, परंतु आप संस्कृत के अर्थ को यहाँ नहीं ले सकते हैं, क्योंकि राजा दशरथ ने स्त्री के वचनों के कारण ही तो मैं अपने प्राण दे दिए थे। श्री राम ने स्त्री की रक्षा के लिए रावण से युद्ध किया। रामायण के प्रत्येक पात्र द्वारा पूरी रामायण में स्त्रियों का सम्मान किया गया, उनको देवी बताया गया। असल में ये चौपाई उस समय कही गई थी जब श्री राम ने द्वारा विनय स्वीकार न करने पर राम क्रोधित हो गए थे समुद्र के पर और अपने तरकस से बाण निकाल लिया। तब समुद्र ने श्री राम के चरणों में आए और श्री राम से क्षमा मांगते हुए अन्याय करने लगे थे कि हे प्रभु, आपने अच्छा किया जो मुझे शिक्षा दी। ये लोग विशेष ध्यान रखने यानी शिक्षा देने के योग्य होते हैं। तारना एक अवधि शब्द है जिसका अर्थ होता है पहचानना, परखना या रेकी करना। तुलसीदास जी के कहने का मंतव्य यह है कि अगर हम ढोल के व्यवहार को, उसके सुर को नहीं समझेंगे, नहीं पहचानेंगे, नहीं पहचानते हैं, तो फिर उसको बजाते समय उसकी आवाज़ को हम कैसे पहचानेंगे कि हमारे सुर अच्छे हैं या बुरे हैं। अतः उसके स्वभाव को जानना बहुत ही आवश्यक होता है। इसी तरह से गंवार का भी अर्थ किसी का मजाक उड़ाना नहीं है, बल्कि उनसे है जो अज्ञानी है और जो उनकी प्रकृति या व्यवहार को जाने बिना उनके साथ जीवन सही से नहीं बिताया जा सकता। इसी तरह से पशु और नारी के परिप्रेक्ष्य में भी वही अर्थ है कि जब तक हम नारी के स्वभाव को नहीं पहचानते हैं, उनके साथ जीवन का निर्वाह अच्छी तरह से या सुखपूर्वक नहीं हो सकता। इसका सीधा सा भावार्थ यह है कि ढोल, गंवार, शूद्र, पशु और नारी के व्यवहार को ठीक से समझना चाहिए और उनके किसी भी बात का बुरा नहीं मानना चाहिए। उनके व्यवहार को समझ करके उनके अनुसार ही हमें आचरण करनी चाहिए। धन्यवाद दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सपोर्ट करिए और अपने कमेंट में अपनी बातें ज़रूर कहिए।